BIGG Boss 17, जी हाँ, बात करनी बहुत ज़रूरी है वीकेंड के वार के बारे में, कल के वीकेंड के वार के बारे में। पिछले तीन दिनों से जो बज़ बना हुआ था वो बज़ कल ऐसे कहते हैं ना ब्लास्ट हुआ और हम सबके सामने आया एपिसोड। कल का जो एपिसोड था वो बहुत सारे लोगों के लिए ऐसा था कि आई ओपनर है ना, लोगों की आंखें खुली हैं, बाहर बैठी जो जनता है उनकी भी आंखें खुली हैं, जिनको वो विनर देखते हैं उनके अंदर क्वालिटीज़ क्या क्या हैं वो भी सलमान सर ने आके बताया। और कल पहली बार मुझे ना सलमान सर एकदम क्लियर दिख रहे थे कि वो ट्रांसपेरेंट हैं और वो जो देख रहे हैं, मेकर्स जो देख रहे हैं वो बिल्कुल सही देख रहे हैं, उसी नज़रिए से हम भी कहीं ना कहीं देख रहे हैं। बात कर लेते हैं हम अंकिता लोखंडे और मुनव्वर फारूकी की। इन दोनों लोगों को लोग कैसे देखते हैं एज अ विनर? देख रहे हैं ना, बाहर बैठे बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि मुनव्वर विनर बनेगा, अंकिता विनर बनेगी, लेकिन जरा इनकी क्वालिटीज़ के बारे में हम बात करते हैं। ये चाहते हैं ये दोनों कि हम बिल्कुल स्ट्रेट लाइन जो होती है ना, हम एकदम स्ट्रेट लाइन की तरह चले, मतलब ना हम गलत दिखे ना हम सही दिखें, हम बिल्कुल स्ट्रेट चले, और वो बिल्कुल स्ट्रेट चल भी रहे हैं। बिग बॉस ने क्या कहा स्टार्टिंग में कि हम इनके ऊपर चला चला के एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, हम इनको सिचुएशंस में डालते हैं, उसके बावजूद भी ये डिसीजन लेने में इतने कतराते हैं, ये बचना चाहते हैं, ये ये नहीं चाहते कि लोग हमारी बैशिंग करें, लोग हमारे बारे में बुरा बोले और हमारी किसी से अनबन हो। तो ये बिल्कुल भी ये सारी चीज़ें नहीं चाहते हैं। तो भैया आप विनर फिर किस बात के हो? ये विनर जो बनता है वो हर सिचुएशन में खरा उतरता है, फिर वही विनर बनता है। वैसे अभी भी कंपटीशन इन दोनों के बीच में ही है, लेकिन इन इन दोनों को कंपटीशन एक तगड़ा देने के लिए बीच में कहीं ना कहीं से अभिषेक उभरता हुआ ऐसा नजर आ गया है। अच्छा, मैं यहाँ पे अभिषेक के उभरने में ना चिंटू का बहुत बड़ा योगदान है, ये आप मानो या ना मानो, क्योंकि अगर चिंटू पोक नहीं करता तो अभिषेक शाइन कैसे करता? क्योंकि अभिषेक का शुरू से क्या एक वो रहा है, स्टैंडर्ड रहा है कि वो अग्रेसिव है, वो लड़ता है, वो लोगों को पोक करता है, वो लोग के मुंह में घुस के बात करता है। अभिषेक का शुरू से यही था ना। लेकिन चिंटू चिंटू ने कहा कि अभिषेक तू अकेले का भागीदार क्यों बन रहा है भाई एग्रेशन में, मैं तुझे पोक करूंगा और तू सही साबित होगा। और चिंटू ने वही किया। चिंटू बहुत अच्छा जा रहा था, बहुत कमाल कर रहा था, एंटरटेनिंग था, उसकी बातें मज़ेदार थी, लोगों को वो पसंद आता था। आपने देखा होगा जब से वो घर के अंदर एंटर हुआ है, सलमान सर ने एक बार भी उसको कुछ भी नहीं कहा है, क्योंकि वो अच्छा कर रहा था। और हर बात में सलमान सर खुद कहते हैं चिंटू तू करके ये दिखा, चिंटू तू वो करके दिखा, और चिंटू की चीज़ों से लोग एंटरटेन होते थे।
लेकिन चिंटू ने इस हफ़्ते क्या किया? चिंटू ने कहा कि अभिषेक तू शाइन करेगा और मैं तेरे को शाइन करवाऊँगा। और चिंटू ने बिल्कुल एग्जैक्टली वही किया, उसको इतना पोक किया, इतना पोक किया, इतना पोक किया कि अभिषेक का हाथ उठ गया। अच्छा अब ये शो भी तो है जो हाथ उठाने के अगेंस्ट में है, यानी कि वायलेंस के अगेंस्ट में है। मतलब हाथ नहीं उठाना, लेकिन अगर इस तरीके की धक्का मुक्की तो वो तो हम पिछले कई सीजन्स में देखते आए हैं, बहुत बार हुई है। और वहाँ पे कोई फिर ऐसा नहीं होता था कि इनको बाहर निकाल दो, इनको बाहर निकाल दो। हाँ बैशिंग होती थी, भरपूर बैशिंग होती थी, लेकिन ऐसा नहीं होता था ना कि बाहर ही निकाल दो। बिग बॉस ने क्या कहा अंकिता जी से? अंकिता जी आप घर की कैप्टन है। अच्छा बिग बॉस भी ना खुद के सिर पे नहीं खेलना चाहता है, अंकिता जी के सिर पे खेलना चाहता है। मतलब कंटेस्टेंट को ही बताना चाहता है कि तुम बुरे हो, तुमने गलतियाँ की हैं, तुम गलत डिसीजंस ले रहे हो। भाई शो आपका है बिग बॉस, आप चाहो तो खुद डिसीजन ले सकते थे, लेकिन आपने खुद डिसीजन ना लेकर के अंकिता जी को डिसीजन दे दिया और कहा कि अंकिता जी चलिए अब आप बता दीजिए कि ये शो के हिसाब से ये बंदा घर में रहना चाहिए। ये नहीं बोला उन्होंने, आ, इनको क्या पनिशमेंट मिलनी चाहिए, इनको सजा मिलनी चाहिए। अंकिता ने कहा हाँ सर बिल्कुल मिलनी चाहिए और मेरे हिसाब से इनको घर से बाहर जाना चाहिए। अच्छा जो वो मोमेंट था ना भाई, ऐसा था ना बिल्कुल हार्ट ब्रेकिंग। मैं समझती हूँ कि मेरे मतलब मेरे घर में मुझे भी बहुत बुरा फील हो रहा था, आप लोगों के घर में आप लोगों को भी बहुत बुरा फील हो रहा होगा जब आप सबने देखा होगा कि अभिषेक किस तरीके से कंटिन्यू बोल रहा था Ankita ji please, Ankita ji please मुझे रहना है, रहना है, रहना। उसके बावजूद भी अंकिता जी अपने डिसीजन पे स्ट्रिक्ट थी, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा था कि भैया इस शो का फॉर्मेट ऐसा नहीं है जहाँ पे आप वायलेंस कर सकते हो। और अंकिता जी ने कई बार कहा है कि मुझे इससे प्रॉब्लम है, मैं खुद डरती हूँ कि ये कहीं हाथ वाथ ना उठा दे, क्योंकि ये मुंह में घुस के बात करता है। और उन्होंने डिसीजन दे दिया कि ये घर से बाहर जाए और घर के सारे लोग कंटिन्यू रोए जा रहे थे। विकी, विकी को फूट फूट के रोता हुआ हम सबने देखा, हमें बहुत बुरा फील हुआ। और वो बंदा घर से बाहर निकलते हुए विकी के पैर भी छू के जा रहा है, छुआ था ना उसने, तो विकी के पैर भी छू के जा रहा है। अंकिता रो रही है, विकी रो रहा है, मुनावर, मनारा, मनारा तो खैर बिल्कुल ही अलग है। आयशा, आयशा मुझे आज बहुत पसंद आई, मतलब कल के एपिसोड में बहुत पसंद आई आयशा मुझे, जिस तरीके से उसको बुरा फील हो रहा था अभिषेक के लिए, जिस तरीके से वो स्टैंड ले रही थी, सलमान सर के आगे भी बोल रही थी कि सर मैं चाहती हूँ कि वो घर के अंदर आए, और, और उसने आ, हाथ जरूर उठाया है, लेकिन पोकिंग उससे कहीं ज़्यादा हुई है, इसलिए उसका हाथ उठाया है। तो आयशा क्लियरली खड़ी थी। मुनावर, आपको आयशा से ना ये चीज़ सीखनी चाहिए कि आप कम से कम एटलीस्ट किसी के लिए तो खड़े हो ना। अगर आपको कोई दोस्त है तो आप डंके की चोट पे कह सको कि हाँ ये मेरा दोस्त है, लेकिन आप जो फीडबैक का इंतज़ार करते रहते हो ना, वो वाकई में आप फीडबैक का इंतज़ार तो करते हो और वाकई में आप जब फीडबैक आता है आप उसके अकॉर्डिंग मूव करते हो, जो कि बिल्कुल भी इस शो में मुझे नहीं लगता है कि सही है। भैया आपका खुद का भी तो कॉमन सेंस है, खुद का भी तो दिमाग है, आपको जिस टाइम पे जो चीज़ जैसी लग रही है आप उस तरीके से रिएक्ट करो ना, तब जाके आप कहीं ना कहीं रियल रहोगे। लेकिन आप लोग तो शो के पर्सपेक्टिव से सोचते हो कि सलमान सर क्या बोलेंगे, बाहर बैठी जनता क्या बोलेगी, आप उस सब चीज़ों को नाप तोल के उसके बाद बोलते हो, है ना। तो ये सारी चीज़ें थोड़ी सी अजीब सी हैं और हमें भी नहीं अच्छा लगता है। तो हम बात कर रहे थे कहाँ पे कि वो शो से बाहर हो जाता है। हम सबको बहुत बुरा लग रहा होता है, घर में बैठे लोगों को भी बहुत बुरा लग रहा होता है, वो लोग भी कंटिन्यू रो ही रहे होते हैं। विकी कह रहा होता है कि भैया इसको बहुत ज़रूरत थी, ये हर बार डेस्परेटली बोलता था कि मुझे इस शो की बहुत ज़रूरत है, मैं इस शो में रहना चाहता हूँ, रहना चाहता हूँ, लेकिन जिस तरीके से वो घर से बाहर गया है इस तरीके से उसको नहीं जाना चाहिए था और फलाना ढिमकाना बहुत सारी चीज़ें होती हैं। उसके बाद सलमान सर घर के अंदर आते हैं और सलमान सर घर वालों से पूछते हैं, अंकिता से पूछते हैं कि अंकिता आपको जो लगता है आपने जो डिसीज़न लिया है वो सही लिया? अंकिता कहती हैं कि हाँ सर, मुझे लगता है कि मैंने ठीक किया है क्योंकि शो का फॉर्मेट ऐसा है जहाँ पे आप हाथ नहीं उठा सकते। तो उन लोगों को बेसिकली समझाया जाता है कि जो पोकिंग का लेवल था वो भी बहुत ज़्यादा था और आप लोगों ने एक बार भी स्टैंड लेने की नहीं सोची। वहाँ पे अगर किसी ने भी एक बार डांट के समझा के प्यार से चाहे जैसे भी समर्थ को ये बोला होता है कि समर्थ जो तू कर रहा है वो बिल्कुल भी सही नहीं है, तो शायद समर्थ वहाँ पे रुक जाता। लेकिन आप में से किसी ने भी ये स्टैंड लेने की ज़रूरत नहीं कि अगर आपने लेने की ज़रूरत भी की तो अपने अपने दिमाग में या फिर एक दूसरे से वो कहते हैं ना कि धीरे धीरे बोल के यार ये तो बुरा कर रहा है, ऐसा स्टैंड नहीं लेते। बिग बॉस बोलने का शो है जहाँ पे आप क्लियरली अपनी बातों को रख सको, वो शो है। लेकिन आप में से कोई भी वो करता हुआ नजर नहीं आया, बल्कि सारे बैठ के तमाशा देख रहे थे। मुझे यहाँ पे ना अरुण का स्टैंड सही लगा कि सर मैं नहीं चाहता कि वो घर के अंदर आए क्योंकि वो फिर यही सारी चीजें करेगा और फिर हाथ उठा देगा। मनारा जो कि जाते वक्त अभिषेक रो रही थी, वो फिर ये नहीं चाहती थी कि वो घर के अंदर आए। अच्छा, बहुत सारे लोगों को ना कंपटीशन का भी डर है। जिस तरीके से मनारा बिहेव कर रही थी, मुझे कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि मनारा को भी ये बात तो पता है कि अभिषेक एक अच्छा कॉम्पिटिटर है। विकी ने जिस तरीके से हाथ नहीं उठाया और बाद में वो अंकिता के गले पड़ गया ये कहते हुए कि आ, मुझे ऐसा लगता है कि अंकिता तू ये क्या कर रही है, पहले तू कुछ बोल रही है अब तू कुछ बोल रही है। विकी आप क्या कर रहे हो, पहले आप रो रहे थे तो हमें बड़ा अच्छा फील हुआ कि यार आप कितने सॉफ्ट हार्टेड इंसान हो, आप आपका कितना अटैचमेंट है अभिषेक के साथ, लेकिन आपने ये क्या किया, एक सेकंड में आप पलटी मार गए कि नहीं मैं तो नहीं चाहता कि वो घर के अंदर आए। आप भी चाहते थे ना कि आप अगर वो नहीं आता है तो आप भी आगे जा सकते हो, आप आगे जाओगे नो डाउट, आपके अंदर पोटेंशियल है, आपके अंदर वो क्वालिटी है, वो तो बिग बॉस ने आपका गेम खराब कर दिया है तो उसके लिए हम कुछ नहीं कह सकते हैं। लेकिन आप ये चाहते थे कि अभिषेक शो में वापस ना आए क्योंकि आपको कहीं ना कहीं क्लियरली नजर आ रहा था कि अभिषेक ऊपर उसका ग्राफ जा रहा है और सलमान सर के बोलने और समझाने के बाद क्लियर हो गया सभी के दिमाग में कि भैया अब ये कंपटीशन तो है।
है ना? और मुझे एक चीज़ सलमान सर की बहुत अच्छी लगी कि भैया मैं तेरे को बोलना नहीं चाह रहा था चिंटू, सुन मेरी बात। <laughs> उन्होंने जिस तरीके से बोला कि सुन मेरी बात, जब उसने थप्पड़ मारा है ना तो बाहर बैठे लोग कह रहे थे कि मार साले को। तो वाकई में एकदम परफेक्ट जो आ, मतलब आ, टपोरी लैंग्वेज में जिसको हम बोले, यही था सभी का एक्सप्रेशन कि मारो यार उसको, दो तीन थप्पड़ और मारो। जिस तरीके की हरकतें थी समर्थ की, नो डाउट वो वहां पे पिटना था, लेकिन शो के फॉर्मेट के हिसाब से नहीं पिटना था। पोकिंग वो कर सकता है क्योंकि शो के फॉर्मेट में है कि आप पोकिंग कर सकते हो, पीट नहीं सकते हो। तो पीटना नहीं था अभिषेक को, लेकिन भाई वो एक्सप्रेशन था। और उसके बाद कहीं ना कहीं ना सभी की आंखें खुल गई कि भाई अभिषेक ने जो किया है जनता उसके साथ खड़ी हुई है। और आप देखिएगा अब घर में मतलब आज से मंडे से जो चीज़ें होंगी ना वो बड़ी डिफरेंट होंगी। ये सारी चीज़ें समझ में आई। बाद में सलमान सर ने इन तीनों को समझाया भी कि भाई देखो आप लोग जो ये नेशनल टेलीविज़न पे कर रहे हो, आप लोग को बाहर की ज़िंदगी के बारे में भी सोचना चाहिए और स्पेशली ईशा आपको सोचना चाहिए, आप सब नाइनटीन ईयर्स की हो भैया। और सलमान सर ने ये भी कह दिया कि मैं भी आप समर्थ के साथ ना होगे, किसी तीसरे के साथ रहोगी, तब आप क्या करोगी। तो <laughs> ये ये सारी चीज़ें भी हमें समझ में आई। और मनारा मनारा को देखो आप, वो तो मतलब इतनी डिप्लोमेटिक है। कुछ टाइम पहले वो कह रही थी अभिषेक शो में नहीं आना चाहिए, और जैसे ही अभिषेक आ गया वैसे ही वो मुनावर को डिकोड करने लगे कि ये बंदा तेरे लिए स्टैंड नहीं लेता है, ये बंदा तो कह रहा था कि मैं भी तुझे बाहर कर देता और अब ये तेरे पास जाएगा, तेरे से बातें करे। मतलब मनारा का क्लियरली ये है कि मुनावर किसी से बात ना करे, मुनावर अपनी दोस्ती यारी किसी से ना बनाए। मुना मनारा को मुनावर से ही प्रॉब्लम है पूरे घर में, पूरे घर में उस बंद उस लड़की को सिर्फ मुनावर से प्रॉब्लम है। और मनारा का गेम अभी जीरो हो चुका है, जब से वो मुनावर से दूर हटी है ना, बिल्कुल उसका गेम ज़ीरो हो चुका है। मुझे तो कहीं से भी उसका गेम ऊपर जाता हुआ नहीं नज़र आ रहा है, क्योंकि उसके पास सिर्फ और सिर्फ एक बात की चुगली होती है, ये बंदा बदल कैसे सकता है, ये बंदा डिप्लोमेटिक है, ये शो नहीं जीतना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, वैसा नहीं होना चाहिए, इस तरीके की बातें करती हुई कि वो कंटिन्यू नज़र आ रही होती है। तो ये सब कुछ हमने देखा एपिसोड में, हमें मज़ा आया। सलमान सर ने जिस तरीके से, मतलब बहुत हार्श, मैं नहीं कहूँगी कि सलमान सर ने बहुत हार्श बैशिंग की, प्यार से ही समझाए इन लोगों को, लेकिन हाँ इन लोगों के लिए आई ओपनर तो था। और मुनावर मुनावर और अंकिता को क्लियरली ये कहा गया कि आप लोग हमारे फीडबैक के बिना ज़ीरो हो, कि अगर हमारा फीडबैक नहीं आता है तो आप लोग लॉस्ट हो जाते हो, आप लोग को समझ में नहीं आ रहा होता है कि मैं अगर आप लोग को इस इस पाले में लेके आता हूँ तो आप इधर आ जाते हो, आप लोग को अगर मैं उस पाले में लेके जाता हूँ तो आप लोग उधर चले जाते हो। तो आप लोग का ये तो थॉट प्रोसेस है, आप लोग को समझ में ही नहीं आ रहा है कि आप लोग को एग्जैक्टली करना क्या है। आप लोग को खुद का थॉट, मतलब देखो मेकर्स का भी ना मुझे लगता है कि सीधा सा फंडा ये होता है कि हम तुमको इन्फ्लुएंस करेंगे, लेकिन ये तुम्हारे ऊपर है कि तुम इन्फ्लुएंस होते हो या नहीं होते हो।
मैंने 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 ना दो चार दिन पहले एक क्लिप देखी थी गौहर खान वाली। अब वो मुझे पता नहीं है गौहर खान कौन से सीज़न में आई थी, सेवन में आई थी I think. Gauahar Khan confession room में जाके चिल्ला चिल्ला के बिग बॉस से लड़ रही थी कि बिग बॉस आप ये कर क्या रहे हो, आपने कभी भी मेरा साइड नहीं लिया, आपने हर बार उन लोगों का साइड लिया है, आप हमेशा से बायस रहे हो, आप हमेशा से ऐसे करते हो वैसे करते हो। गौहर खान लिटरली चिल्ला रही थी बिग बॉस के ऊपर। मैंने कहा यार ये बंदी कितना मतलब खुल के बात कर रही है, इसको डर नहीं है बिग बॉस का, भाड़ में है या बिग बॉस का शो, वो बिग बॉस से कह रही थी। यहाँ तो लोग इतना ज़्यादा डर रहे हैं कि बिग बॉस कह दें अंकिता जी आपको मुनावर से बात कर नहीं करनी है तो Ankita MUNAWAR से बात नहीं करेगी, मुनावर को कह दे आपको अंकिता से बात नहीं करनी है तो मुनावर अंकिता से बात नहीं करेंगे, वो दोस्ती यारी इन लोग की सब खत्म हो जाएगी। तो आप लोग कम से कम अपने स्टैंड पे क्लियर रहो। बिग बॉस भी बस यही चाहता है, वो भी यही देखना चाहता है बस। तो इस तरीके की चीज़ें हमें देखने को मिली। अभिषेक घर के अंदर आ चुका है, अब देखते हैं क्या कुछ होता है। वैसे शो बहुत इंटरेस्टिंग हो चुका है, मतलब ये जो टाइम है ना अभी पिछले दो तीन दिनों से जो था काफ़ी इंटरेस्टिंग था, मज़ा मज़ेदार था। अब आगे वाले आगे आने वाला जो दिन है यानी कि तीन हफ्ते और बचे हैं, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि मुनावर और अंकिता प्लीज़ आप लोग अपना गेम क्लियरली खेलो। अगर आपको कोई बुरा लगता है तो उसको बुरा बोलो, कोई अच्छा लगता है तो उसको अच्छा बोलो, प्लीज़ ये करो ताकि आप लोग शाइन करते हुए नज़र आओ। लोग आप दोनों को कहीं ना कहीं विनर देखते हैं। और अभिषेक आप भी अपने गेम पे फोकस करो, जिस तरीके से आप घर के अंदर आए हो हमें भी बहुत अच्छा लगा है आपको देख करके, तो आप भी अपने गेम पे फोकस करो, फालतू इधर उधर के बातों में मत पड़ो और अपने अग्रेशन पे थोड़ा सा कंट्रोल करो, सोच समझ के बोलो। आप सही बोलते हो, बहुत सारी जगहों पे आप सही होते हो, लेकिन जब आप अग्रेसिव हो जाते हो, आपकी जब टोन हाई हो जाती है ना, तो आप गलत बोल देते हो। तो टोन को थोड़ा सा लो करके और अपनी बात को सामने वाले तक पहुंचाओ कि तुम यहाँ गलत हो, तुम यहाँ सही हो। हमें आपको भी देख के बहुत मज़ा आएगा और हो सकता है कि इस बार का विनर अंकिता और मुनावर से हट के कोई और ही बन जाए, है ना। और हर बार हमने देखा है कि ऐसा ही होता है कि हम उम्मीद किसी और की कर रहे होते हैं, बनता कोई और है। तो चलिए ये रहा मेरे हिसाब से कल के एपिसोड का रिव्यू। बाकी आपको क्या है कहना कमेंट में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।